वो भी एक वक्त था जब South की फिल्मों और उसके एक्शन का सभी मजाक उड़ाते थे। आपने कई ऐसे सीन देखे होंगे जिसमें सूखा सा हीरो हटे कट्टे मवालियों को एक मुक्के में ही उड़ा देता है। पर अब वक्त बदल गया और साउथ इंडस्ट्री भी। बीते कुछ साल में South की फिल्में जिस तरह पैन इंडिया ताबड़तोड़ कमाई कर रही हैं, उसने हर किसी को चौंका दिया है। जहां एक तरफ South की फिल्में पैन इंडिया रिलीज होते ही बम्पर कमाई कर रही हैं, वहीं हिंदी फिल्में थिएटर में पानी तक नहीं मान रही। तो आखिर South फिल्मों की सक्सेस का राज क्या है? क्यों सब इसके दीवाने हैं? आखिर क्या है South की सक्सेस के राज? तो वही राज आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। नंबर एक, पैन इंडिया फिल्म का ट्रेंड। साउथ फिल्म इंडस्ट्री से जिस पहली फिल्म को पैन इंडिया रिलीज किया गया था वो थी बाहुबली द बिगनिंग, और यही से बॉलीवुड के बुरे दिन शुरू हो गए। एस एस राजामौली की इस फिल्म ने देश भर में बम्पर कमाई की थी। करीब 180 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 600 करोड़ से भी ज्यादा कमाए, जिससे हिंदी ऑडियंस भी तमिल तेलुगु फिल्मों की ओर अट्रैक्ट हुई, जिसके बाद कई फिल्मों को पैन इंडिया रिलीज किया गया जिन्होंने हिंदी भाषा वाली बॉलीवुड की ऑडियंस को अपना बना लिया। नंबर दो, साउथ इंडस्ट्री के काम करने का तरीका। South की फिल्में जो हिट हो रही है उसके पीछे साउथ इंडस्ट्री के लोगों का काम करने का तरीका भी है। अब क्या होता है कि यहाँ तेलुगु स्टार्स एडवांस में अपनी फीस का सिर्फ 10 या 20 परसेंट ही लेते हैं, बाकी पैसे वो तब लेते हैं जब फिल्म रिलीज के लिए तैयार होती है। इससे फायदा ये होता है कि प्रोड्यूसर्स फिल्म के कंटेंट से लेकर और चीज़ों पर खुलकर पैसा लगाते हैं ताकि एक अच्छा प्रोडक्ट तैयार हो और दर्शक भी निराश न हो। और बॉलीवुड में क्या होता है, स्टार्स को सिर्फ अपनी फीस से मतलब होता है, फिल्म में लगाने के लिए पैसे है या नहीं इससे उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। नंबर तीन, कहानी ऐसी जो सबको पसंद आए। दर्शक अगर बॉलीवुड की फिल्मों को छोड़कर South की फिल्में देख रहे हैं तो उसका सबसे बड़ा रीजन उसकी कहानी है जो दर्शकों को बांध कर रखती है, उनसे रिलेट करती है। इसका सबसे अच्छा उदाहरण के जी एफ फिल्म है जिसमें दिखाया गया कि मां से किए एक वादे के लिए रोकी ने पूरी दुनिया अपने कब्जे में कर ली। फिल्म की कहानी ऐसी रखी गई जो हर किसी को अपील करे और इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिला फिल्म मेकर को। कुल मिलाकर साउथ फिल्म इंडस्ट्री में सफलता का जो मंत्र है वो तीन बातों पर टिका है। एक तो अच्छी और दमदार कहानी होनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि स्टार्स की फीस पर ज़्यादा तगड़ा बजट खर्च न करें। तीसरा ये कि प्रोडक्शन और अन्य चीज़ों में वह पैसा लगाया जाए। तो दोस्तों, आपको बॉलीवुड और साउथ इंडस्ट्री में क्या फ़र्क लगता है, आपको क्यों वो फिल्में पसंद है, कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही ऐसी ही खबरें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।